नमस्कार दोस्तों, Voice Of Jaisalmer में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैं एक विषय लेकर के आया हूँ जो वर्तमान में बहुत ही एक गंभीर विषय है, यूक्रेन और रशिया का युद्ध। और मैंने इसे एक प्रयोग नाम दिया है। प्रयोग इसलिए दिया है कि पूरे विश्व में जो बड़ी-बड़ी महाशक्तियां हैं उन्होंने कई छोटे-छोटे देशों को अपने कब्जा के रखे हैं या उनको धमकियां दे रहे हैं या आने वाले समय में वह उसको अपने अधीन कर सकते हैं। तो जैसे हम अगर चाइना की बात करें तो चाइना ताइवान को धमका रहा है, जापान को धमका रहा है, कभी दो चार बार भारत से भी पंगा ले चुका है, तिब्बत उसके पास है। लेकिन बात हम कर रहे हैं यूक्रेन और रशिया की। तो यूक्रेन का अभी क्या मामला है? यूक्रेन पूरा का पूरा यूरोपियन जो देश है, जिसमें हम कह सकते हैं नाटो, विश्व की जो कहते हैं बड़ी शक्ति, यानी कि जो सेनाओं का एक समूह बना है, उसके इशारों पे कूद रहा था। कभी भी विश्व में कहीं भी कोई यूएनओ में कभी भी कोई ऐसा प्रकरण आया तो उसमें उसने हमेशा अमेरिका का, ब्रिटेन का जो उन्होंने कहा उसका साथ दिया, चाहे वह किसी भी देश का मामला हो। और उन्होंने भी इसे पूरा एक प्रोटेक्शन दिया। लेकिन एक्चुअल में जब फिजिकली कोई मामला आता है तो उस समय क्या होता है, तो विश्व पूरा दो, किसी समय दो महाशक्तियों के अंदर बंटा हुआ था। एक रशिया, जिसे हम कह सकते हैं यूएसएसआर, सोवियत संघ, और इधर यूएसए। शीत युद्ध चलता था, पूरा विश्व दो भागों में बटा हुआ था और करीब 90, 91 के करीब रशिया का विघटन हो गया। कई आर्मेनिया, कजाकिस्तान, यूक्रेन, सोमालिया, ये सब देश जो है इससे टूट करके बन गए। लेकिन हम बात आते हैं करते हैं यूक्रेन पर। आज यूक्रेन की क्या दशा है? आज यूक्रेन का साथ कोई नहीं दे रहा है, उसको बहुत पैसा दे रहे हैं, हथियार दे रहे हैं, लेकिन उसका साथ कोई नहीं दे रहा है। तो आज इसकी वजह क्या है? इसकी वजह है अमेरिका ने उसे बहुत ही इतना चढ़ाया और रशिया को हर बार धमकी देता रहा। मूल विषय यही है, आज अमेरिका की क्या स्थिति है? यूक्रेन के युद्ध में अमेरिका आज हाशिए पे आ गया है। हम जापान की बात करें, जापान की भी जो जितनी भी सैन्य गतिविधियां हैं उसको यूएसए ने अपने हैंडओवर करके रखा है। लेकिन शायद अगर जापान पे कोई हमला हो जाता है तो आज जो यूक्रेन की स्थिति है वही जापान की बन सकती है। तो इससे विश्व के अंदर यूएसए अमेरिका का जनाधार घटा है, हाशिए पे आ गया है, आज बड़े विकट स्थिति में घूम रहा है। क्योंकि जो लोग अमेरिका की ओर देख रहे थे, आज नाटो देश भी जो है वह इतना एक मतलब कहने का मतलब वो पूरे तैयारी में थे कि हमें अमेरिका की तरफ से बस सिग्नल मिलना चाहिए, हाँ मिलनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। इसकी वजह से आज यूक्रेन बहुत ही पीछे चला गया है और अमेरिका बिल्कुल ही आज विश्वास के काबिल नहीं रहा है। आने वाले समय में विश्व के अंदर अगर यह समस्या नहीं सुलझती है तो अमेरिका का बिल्कुल हम कह सकते हैं वो जो महाशक्ति का दौर है वो इस यूक्रेन और रशिया के युद्ध के बाद समाप्त हो जाएगा, ऐसा मेरा मानना है दोस्तों।